Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Aarti drugs limited की ओर से जून क्वार्टर के फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गाइस कंपनी का एक तरफ एक अपडेट भी आया है बाईबैक को लेकर, जो कि 14 जुलाई 2023 को बाईबैक को लेकर एक इंटीमेशन आया था, जिसको लेकर बैंक ये कंपनी ने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अप्रूव कर दिया आज के दिन। और ये जो बाईबैक है गाइस, ये लगभग देखिएगा तो nine hundred rupees पर इक्विटी शेयर का कंपनी बाईबैक कर रही है, जो कि अराउंड 59 करोड़ 50 लैक्स के आसपास की कंपनी जो है सो, सॉरी 59 करोड़ 85 लैक्स के आसपास जो है सो बाईबैक कर कंपनी जो साइज़ है बाईबैक की साइज़ जो कि nine hundred rupees पर इक्विटी शेयर का कंपनी बाईबैक किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे, जिसका गाइस यहाँ पे बाईबैक जो है इसका जो प्रपोजल आया था ये 4 अगस्त को, मतलब कि फोर्थ अगस्त 2023 को इसका रिकॉर्ड डेट भी रखा गया है बाईबैक को लेकर। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो गाइस हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे फिनेंशियल रिजल्ट में और लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे स्टैंड अलोन रिजल्ट शो कर रहा है, राइट हैंड साइड पे कंसोलिडेटेड। पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। इनकम में 661.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 743 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 622 करोड़ का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 598 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 670 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 574 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, जबकि इनकम में डाउन हुआ था इसके कारण, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है एक्सपेंसेस में। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया 63.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 73.2 करोड़ और जून 22 क्वार्टर में 48 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट जो इस बार निकल के आई है गाइस कंपनी का, अगर देखिएगा तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है लगभग 47.9 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 56 करोड़ था और जून 22 क्वार्टर में 34.7 करोड़ का प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। EPS five point one one sorry five point one eight rupees का है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है। तो गाइज यहाँ पे कंपनी का जो रिजल्ट आया है अगर देखिएगा तो यहाँ पे रिजल्ट एवरेज देखने को मिल रहा है कंसोलिडेटेड में। अगर हम लोग स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को देखें 592 करोड़ का इनकम है, जबकि पिछले क्वार्टर में 697 करोड़ का इनकम था और जून 22 क्वार्टर में 551.4 करोड़ का इनकम था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 539 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 627.9 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 515 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है, जो कि यहाँ पे इनकम के अकॉर्डिंग ही हुआ है। लेकिन यहाँ पे अगर हम लोग प्रॉफिट देखें, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 53 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69.4 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 36 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट कंपनी का निकल के आया 39.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 53 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 26.5 करोड़ सॉरी 26.3 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का 4.27 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन हुआ है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे अगर रिजल्ट देखिएगा तो ओवरऑल एवरेज रिजल्ट कंपनी पेश किया, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं कर पाई है, एवरेज देखने को मिला है। प्लस गाइस कंपनी ने यहाँ पे बायबैक को लेकर जो इंटीमेशन आया था फोर्टीन जुलाई को, इसको जो है सो अप्रूव कर दिया गया है, जो कि आज के दिन ही अप्रूव किया गया और ये 4 अगस्त को डेट रखा गया बायबैक का, जो कि nine hundred rupees पर इक्विटी शेयर की कंपनी बायबैक कर रही है और अराउंड 59 करोड़ 85 लैक्स के आसपास की बायबैक कंपनी कर रही है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.